इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम कैसे एक सिंपल सा Pendrive को Window 10 USB flash drive में कन्वर्ट करें। Window 10 USB flash drive आपको एक बड़ा वर्ड लग रहा होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये सिंपल सा एक Pendrive है जिसमें Window 10 का सेटअप फाइल डाल दिया जाता है। इसका क्या बेनिफिट है? देखिए, कभी-कभी हमारा लैपटॉप या पीसी में जो विंडो पड़ा है वो करप्ट हो जाता है। करप्ट हो जाने के बाद आपका विंडो या पीसी बिल्कुल खुलेगा ही नहीं, और आपके पास एक Windows 7 का लैपटॉप है एंड आप उसको अपग्रेड करना चाहते हैं Windows 10 में, और लेट आपके कंप्यूटर में एक इंपॉर्टेंट फाइल है लेकिन आपका विंडो जो है वो करप्ट हो गया, उस टाइम आप क्या करेंगे? उसको खोल के तो निकाल नहीं सकते। उस टाइम आपका ये USB bootable flash drive काम आएगा। सीधे बात में बोले तो कंप्यूटर को factory reset करने के लिए, Windows 10 अपग्रेड करने के लिए या आपके इंपोर्टेंट फाइल को रिकवर करने के लिए आपको ये USB bootable flash drive जो कि Windows 10 का सेटअप फाइल इसमें इंटीग्रेट होकर रहेगा, उसको आपको बनाना चाहिए। तो क्या करना है, कैसे करना है, पूरा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो बिना टाइम पास किए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो USB flash drive बनाने के लिए आपको तीन चीज की जरूरत पड़ता है। सबसे पहला है Media Creation Tool, नेक्स्ट है Rufus एप्लीकेशन, थर्ड है Windows 10 iso file. तो इन तीनों की डाउनलोड करने का लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप कैसे इसको ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे वो अभी हमें देखने वाले हैं। तो कोई सा भी आप वेब ब्राउजर ओपन कर दीजिए। नेक्स्ट यहाँ से सर्च कीजिए माइक्रोसॉफ्ट Windows 10 डाउनलोड। तो डाउनलोड Windows 10 का जो ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम, उसको यहाँ से क्लिक करना है। अभी माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल पेज यहाँ पर ओपन हो गया है। तो थोड़ा सा नीचे जाके यहाँ पर देखिए डाउनलोड टूल नाउ का एक ऑप्शन मिलेगा। ये है आपका Media Creation Tool. इसको सिंपली यहाँ से डाउनलोड टूल नाउ में क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। अभी देखते हैं Rufus एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करेंगे। एक नया विंडो ओपन करेंगे एंड यहाँ पर सिंपली आपको सर्च करना है R U F U S Rufus and click कर देना है। तो Rufus का जो ऑफिशियल वेबसाइट है सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलेगा, इसको आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट थोड़ा सा नीचे जाके यहाँ से लेटेस्ट जो Rufus का एप्लीकेशन है उसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अभी देखिए हमारा Media Creation Tool जो है वो डाउनलोड हो गया है एंड Rufus डाउनलोड हो गया है। अभी डाउनलोड करना है Windows 10 iso file. ये डाउनलोड होगा हमारा Media Creation Tool से। तो Media Creation Tool को सबसे पहले ओपन करना है, तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं। नेक्स्ट यहाँ से इसको येस कर देंगे। नेक्स्ट ये आपको पूछेगा choose which media to use. यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, USB flash drive and ISO file.
तो पहला वाला ऑप्शन USB flash drive में अगर आप क्लिक करेंगे तो सीधा Windows 10 का जो iso फाइल है वो आपके Pendrive में ओवर रिटर्न कर दिया जाएगा। एंड इसके लिए आपको Rufus एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। एंड आपका जो Pendrive है वो मिनिमम एट जी बी का Pendrive होना चाहिए, क्योंकि iso फाइल है वो फोर टू फाइव जी बी का होता है, लेकिन एट जी बी से नीचे वाला जितने भी Pendrive है वो फोर जी बी का आता है। तो आपका सेटअप फाइल नहीं आपका जो Pendrive से ज़्यादा होगा तो कैसे चलेगा, इसलिए आपको मिनिमम एट जी बी का Pendrive होना चाहिए। इसको क्लिक करके भी आप कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले आप Pendrive को अपने कंप्यूटर में लगा दीजिए। हमें करना है iso फाइल के जरिए, क्योंकि अगर आपके पास iso फाइल है तब आप जितने भी चाहे उतने USB flash drive create कर सकते हैं। तो हम इसको iso फाइल में क्लिक करेंगे एंड नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर कोई सा भी फोल्डर यहाँ से चूज करेंगे एंड सेव में क्लिक कर देंगे। तो अभी हमारा Windows 10 का iso फाइल डाउनलोड हो गया है। ये प्रोसेस होके हंड्रेड परसेंट जब हो जाएगा तब आपका विंडो का जो iso फाइल है वो कम्प्लीटली डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी हमारा Windows 10 का iso फाइल डाउनलोड हो चुका है। इस तरह का ये फाइल होगा। देखिए इसका प्रॉपर्टी में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं type of file dot ISO के नाम पे ये रहेगा। तो ये तीनों फाइल आपको डाउनलोड करने के बाद आपको Rufus एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे, नेक्स्ट इसको येस कर देंगे। यहाँ पर ध्यान से देखिए क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है। सबसे पहले आपको डिवाइस चूज करना है। डिवाइस में आपको आपका Pendrive को चूज करना है। मैं यहाँ पर देखिए मल्टीपल पार्टीशन जो डी है ये मेरा Pendrive है सिक्सटीन जीबी का, मैं इसको क्लिक करता हूँ। एंड Rufus में आपको कोई अलग डिवाइस ऐड करने के लिए नहीं मिलेगा, जैसे कि कोई एस एस डी हो गया, कोई हार्ड ड्राइव हो गया, इसको आप यहाँ से ऐड नहीं कर सकते हैं, सिर्फ आप यहाँ पर Pendrive को ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट बूट सेक्शन में Windows 10 का iso फाइल सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए सिलेक्ट का ऑप्शन है, उसको क्लिक करेंगे। नेक्स्ट जहां पर भी आपका Windows 10 का iso फाइल है उसको क्लिक करके ओपन कर देंगे। तो अभी देखिए अपना Windows 10 ISO file select हो गया है। नेक्स्ट इमेज सेक्शन में आपको दो चीज मिलेगा। देखिए standard Windows installation and Windows to go. Standard Windows installation में सिर्फ आपका Windows 10 इंस्टॉल हो जाएगा एंड Windows टू गो ये वाला ऑप्शन अगर आप चूज करेंगे तो अगर आपका विंडोज करप्ट हो गया है तो इस USB ready to go flash drive के जरिए आप कोई सा भी इंपॉर्टेंट फाइल या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है को आप, एंड अगर आप इस विंडो टू गो ऑप्शन को चूज करेंगे तो कभी भी अगर आपका विंडोज क्रैश कर गया है या करप्ट हो गया है तो आपके कंप्यूटर में जितने भी सारे important file and important document है उसको आप इस USB flash drive के जरिए रिकवर कर सकते हैं और निकाल सकते हैं। मुझे विंडोज टू गो ऑप्शन अच्छा लगता है <clears throat> तो मैं इसको क्लिक कर दूंगा। नेक्स्ट और कुछ छेड़छाड़ नहीं करने का, सिंपली यहाँ पे स्टार्ट में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको Windows 10 का वर्जन चूज करना है, जैसे कि यहाँ पर देखिए Windows 10 home, Windows 10 home single language, Windows 10 education, Windows 10 pro. तो आप जो चाहें आप उसको क्लिक कर सकते हैं। मैं इसको Windows 10 प्रो जो है वो अच्छा होता है, इसको क्लिक करेंगे एंड ओके क्लिक कर देंगे। आपका जो Pendrive है वो जितने भी डाटा है वो सब उड़ जाएगा, वो फॉर्मेट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। एंड अभी आप देख सकते हैं हमारा जो Windows 10 का जो सेटअप फाइल है वो अभी लोड हो रहा है अपने Pendrive में। यहाँ से जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो पूरी तरह से अपना Pendrive में ये लोड हो जाएगा। देखो इतनी छोटी सी बात के लिए आपको कहाँ कहाँ भटकना पड़ता था। जो आपका कंप्यूटर शॉप वाले हैं, ऑफिशियल उनके जो स्टोर है वो सब यही काम करते हैं। सिंपली आपका एक Flash Drive बनाते हैं एंड उसको आपके कंप्यूटर में लगा के उसको फॉर्मेट या अपग्रेड कर देते हैं। तो क्यों ना हम खुद से एक Pendrive खरीद के इसको bootable USB Pendrive बना देंगे एंड उसको जब भी जरूरत पड़े तो अभी उसको यूज कर सकते हैं, है कि नहीं।
तो ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद स्टेटस में आपको रेडी देखने के लिए मिलेगा एंड यहाँ पर आपको इसको क्लोज करना है। नेक्स्ट इस Pendrive को निकाल के जो पीसी में आपको फॉर्मेट करना है वहां पर लगा के आप उसको फॉर्मेट कर सकते हैं। कैसे फॉर्मेट करना है एंड कैसे Windows 10 अपग्रेड करना है उसके लिए मैं और एक वीडियो बना दूंगा।
तो इसी तरह से आप किसी भी Pendrive को इजीली Windows 10 USB flash drive में कन्वर्ट कर सकते हैं बिना कोई झंझट के। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट करके बताइए। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।